नमस्कार, हमारे YouTube channel LNB electrical में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बहुत ही एक इम्पोर्टेंट सा इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट, ठीक है, तीसरा मैं इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट के बारे में अपने चैनल पर चर्चा कर रहा हूँ। इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट नंबर थ्री, ठीक है, तीन नंबर इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट का मैं चर्चा कर रहा हूँ, ठीक है। तीसरा जो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट है ये जो मैं बता रहा हूं, how to test LDR. LDR आप जानते भी होंगे, नहीं जानते हैं तो अभी से जान लें। इसे Photoresistor भी कहा जाता है और लाइट डिपेंडेंट रेजिस्टेंस इसका फुल फॉर्म होता है, लाइट डिपेंडेंट रेजिस्टर, यानी कि लाइट पर ये डिपेंड करता है। ये किस प्रकार काम करता है वो मैं बताऊंगा आपको, और इसे टेस्ट कैसे करें, ldr को टेस्ट कैसे करें। ldr को किसी भी सर्किट में लगाने से पहले या जब फॉल्ट आती है सर्किट में तो ldr को टेस्ट करना बहुत ही जरूरी काम है, ठीक है। तो ldr को टेस्ट, ये जो है ना ldr, ये लाइट सेंसिंग, लाइट सेंसिंग डिवाइस भी इसको कहा जाता है, यानी कि लाइट सेंसिंग, सेंसिंग डिवाइस के अंदर ये आता है, ठीक है, लाइट सेंसिंग डिवाइस के अंदर। तो इसे चेक कैसे करें, तो इसे चेक, ये एक रेजिस्टेंस है, जैसा कि मैं आपको फुल फॉर्म से ही पता चल रहा है, लाइट डिपेंडेंट रेजिस्टर। तो इसका सिंबल कुछ इस प्रकार सा होता है, ठीक है। इसका क्या फंडा है, इसका चरित्र कैसा है जानते हैं? इसका चरित्र है जब भी इसमें लाइट, लाइट देंगे, लाइट इसमें इंजेक्ट करेंगे तो इसका रेजिस्टेंस, इसका जो रेजिस्टेंस हम यहाँ मेजर करेंगे, यहाँ जो हम मेजर करेंगे इसका रेजिस्टेंस, ठीक है, ये लो रेजिस्टेंस का होगा, लो होगा जब हम लाइट इसमें इंजेक्ट करेंगे तब, यानी कि जैसे हम इसमें लाइट इंक्रीज करेंगे उसका, इसका जो रेजिस्टेंस है वो कम हो जाएगा। और जैसे ही हम लाइट को, लाइट देना हम जैसे ही इस पे बंद कर देंगे, लाइट जो आ रहा है ना, ये लाइट जैसे ही हम इसे बंद कर देंगे, लाइट नहीं देंगे, तो इसका जो रेजिस्टेंस इन दोनों पॉइंटों पर हमें मिलेगा, इन दोनों टर्मिनलों पर, वो हाई मिलेगा। किसके तुलना में हाई मिलेगा?
इसके तुलना में। यानी कि लाइट की जब उपस्थिति नहीं होगी तब इसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। इसी प्रकार से इसे चेक करना है। तो चेक करने का सबसे आसान तरीका, सबसे पहले आपको क्या देखना है, how to test LDR, ठीक है, चेक कैसे करें तो मैं बता दे रहा हूं। स्टेप वन में सबसे पहले क्या करें, किसी भी जब सर्किट में लगा हो, किसी भी सर्किट में जब ldr लगा हो तो एल, ये ldr है, ठीक है, ये थोड़ा बड़ा साइज का ldr है, ठीक है। ये एक छोटा ldr देखिए मैं आपको दिखा रहा हूं, ये छोटा थोड़ा ldr है, ठीक है। तो ये जो ldr है इसे सबसे पहले इसका ऊपरी बनावट देख ले, कहीं फुला फला, ठीक है, फुला हुआ नहीं है ना, मोटाई बढ़ नहीं गया है ना, ठीक है, कहीं फटा हुआ नहीं है ना ऊपर का सरफेस, ये चीज का ध्यान रखना चाहिए। यदि फुटा फटा या इसका सरफेस काला हो चुका है, साफ नहीं होगा, ठीक है, खराब हो चुका है इसका सरफेस, तो इसे रिप्लेस कर दें, ठीक है। एक तो आपको इसी से पता चल जाएगा ऊपरी इसका हिस्सा देखकर, यदि थोड़ा से भी कुछ डैमेज है तो इसे रिप्लेस कर दे। लेकिन यदि सब कुछ ठीक है लेकिन हमको चेक करके एक बार देखना है तो मल्टीमीटर की सहायता से हम टेस्ट कर सकते हैं। तो मल्टीमीटर को हमको रेजिस्टेंस है ये एक, तो इसीलिए हमने किलो ओम्स रेंज पर इसे सेट करके रख लिया है। तो टू किलो ओम्स रेंज पे हमने अभी मेनली सेट करके रखा है, ठीक है। अब हम देखते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि लाइट पड़ने से इसका रेजिस्टेंस कम होगा और लाइट बंद करने से इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। इसमें कोई पॉजिटिव नेगेटिव का कोई बात नहीं है क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस है, तो मैं इसे टेस्ट कर रहा हूँ। ये जो हमारा कैमरा का फ्लैश लाइट है, इसके कारण देखिए इसका रेजिस्टेंस अभी कितना है, देख पा रहे होंगे आप, नहीं कुछ नहीं बता रहा है, ठीक है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है अभी, बहुत मतलब बहुत ही कम होगा, ठीक है, बहुत कम होगा, इसीलिए नहीं बता रहा। लेकिन जैसे ही अब मैं इसके ऊपर लाइट नहीं पड़ने दूंगा, ठीक है, इसे मैं उल्टा उल्टा कर देखता हूं, इसे मैं ऐसे उल्टा दिया, अब देखते हैं कितना रेजिस्टेंस है। अब हम देख रहे हैं इसका रेजिस्टेंस ट्वेंटी किलो ओम है ना, ठीक है।
आप देख पा रहे हैं, ये अभी पूरी अच्छी तरीके से लाइट की उपस्थिति में नहीं है, ठीक है। तो इसमें 15 किलो ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है, ठीक है, 15 14 किलो ओम शो कर रहा है। लेकिन जैसे ही मैं इसको लाइट की तरफ ले जा रहा हूँ, फ्लैश लाइट की तरफ, देखिए इसका रेजिस्टेंस कम हो रहा है, देखिए, ठीक है, कम होके 2 किलो ओम्स, 2.8, ठीक है, इतना आ जा रहा है। ये लाइट के जैसे ही संपर्क में जा रहा है। इसका मतलब क्या है, मैं थ्योरी के हिसाब से ये ठीक काम कर रहा है, मतलब ये सही है। अब मैं और एक का टेस्ट कर कर दिखा रहा हूं आपको। ये थोड़ा सेंस अच्छा करेगा ldr, थोड़ा बड़ा ldr है, ठीक है, लाइट को अधिक जल्दी सेंस करता है। अब देखिए, इसे हमने लाइट के संपर्क में रखा है, इस ldr को कैमरा का जो फ्लैश लाइट है ना उसके संपर्क में रखा है। तो आप मीटर में जरा ध्यान दें, one point one, one kilo, one point कुछ किलो ओम्स बता रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैं इसको लाइट के संपर्क से हटाकर इसको उल्टा करूंगा, आप देखिए 16 किलो ओम्स बता रहा है, ठीक है, 16-17 किलो ओम्स। लेकिन जैसे ही मैं अब इसको लाइट के सामने ले जा रहा हूं, ठीक है, अब देखिए ये कम हो रहा है, और जैसे ही मैं इसको लाइट के संपर्क से हटा रहा हूं ये बढ़ जा रहा है। तो मैंने क्या बताया कि लाइट के संपर्क में जैसे ही आएगा उसका रेजिस्टेंस कम होता जाएगा, और जैसे ही वो लाइट के संपर्क में नहीं रहेगा उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। तो मैं is video में आपको ldr टेस्ट के बारे में समझा पाया। यदि आपको अभी भी कोई दुविधा हो तो Comment करें। is video में इतना ही, धन्यवाद।